नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार 17 अगस्त को देश में कोरोना महामारी की स्थिति की समीक्षा की। पीएम मोदी ने देश में कोरोना वैक्सीन के निर्माण और वितरण की स्थिति की भी समीक्षा की। बता दें कि प्रधानमंत्री ने साथ ही कोविड की समस्या से निपटने में प्रशासनिक तैयारी की भी जानकारी ली है। मीटिंग में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री, स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी, नीति आयोग के मेंबर सहित कई अन्य विभागों के अधिकारी ने भाग लिया। माध्यमा, मदरसा और इंटर वोकेशनल परीक्षा 28 अगस्त से शुरू। राज्य में माध्यमा, मदरसा और इंटरमीडिएट वोकेशनल की परीक्षा 28 अगस्त से शुरू होगी। वहीं इंटरमीडिएट कंपार्टमेंट की परीक्षा 6 नवंबर से, जबकि मैट्रिक कंपार्टमेंट की परीक्षा 9 नवंबर से शुरू होगी। बता दें कि झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक ने शनिवार को इसके लिए शेड्यूल जारी कर दिए हैं। सरना धर्म कोड की मांग को लेकर 20 अक्टूबर को महारैली। झारखंड में सरना धर्म कोड लागू करने की मांग को लेकर सरना समाज के लोग गोलबंद होने लगे हैं। बता दें कि आगामी 20 अक्टूबर को पूरे राज्य में महारैली निकालने का ऐलान सरना सदस्यों की ओर से किया गया है। इस संबंध में सरना आदिवासी समाज एवं आदिवासी संस्कृति सरना धर्म रक्षा अभियान के तहत बत्तीस से अधिक शीर्ष सामाजिक एवं सांस्कृतिक संगठनों की ओर से कार्यक्रम और रणनीति की घोषणा की गई। पारा शिक्षकों को मिला सितंबर का मानदेय, बीआरपी सीआरपी का मानदेय सोमवार तक। राज्य के पारा शिक्षकों के सितंबर माह के मानदेय का भुगतान कर दिया गया है। झारखंड शिक्षा परियोजना द्वारा शुक्रवार को राशि भेज दी गई। बता दें कि राज्य के उनसठ हजार सात सौ पारा शिक्षकों के लिए लगभग अठहत्तर करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। उल्लेखनीय है कि पारा शिक्षकों के नियमित मानदेय भुगतान किया जा रहा है। उधर झारखंड शिक्षा परियोजना द्वारा मॉडल स्कूल के शिक्षकों के मानदेय का भुगतान भी शुक्रवार को कर दिया गया। तीन हजार बीआरपी सीआरपी के मानदेय का भुगतान सोमवार को किया जाएगा। मोबाइल डाटा महंगा हो जाए तो रुक जाएगी बलात्कार की घटनाएं, डीजीपी। दुष्कर्म की बढ़ती घटनाओं के लिए मोबाइल का सस्ता डाटा जिम्मेदार है। सस्ता डाटा और पोर्नोग्राफी पर रोक लग जाए तो बलात्कार की घटनाओं में कमी आ सकती है, यह कहना है झारखंड के पुलिस महानिदेशक एम वी राव का। बता दें कि पुलिस महानिदेशक श्री राव ने दुमका जिला के रामगढ़ में नाबालिग आदिवासी से बलात्कार और बाद में उसकी हत्या की घटनाओं पर रोष व्यक्त किया है। पुलिस ने इस मामले में तत्काल कार्रवाई की और रामगढ़ के थाना प्रभारी को उनके पद से हटा दिया गया है। झारखंड की अर्थव्यवस्था को बर्बाद करने की साजिश, हेमंत सोरेन। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार पर गंभीर आरोप लगाते हुए कहा कि झारखंड की अर्थव्यवस्था को बर्बाद करने की साजिश हो रही है। झारखंड सरकार इसे बर्बाद नहीं करेगी। मुख्यमंत्री श्री सोरेन ने ट्वीट करके केंद्र सरकार को चेताया कि वह झारखंड के राजकोषीय व्यवस्था को असंतुलित करने की सुनियोजित कोशिश बंद करे।
झारखंड के शिक्षा मंत्री की हालात में सुधार नहीं। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के स्वास्थ्य में सुधार नहीं आने के कारण उनके परिवार के साथ मुख्यमंत्री Hemant Soren भी चिंतित हैं। यही कारण है कि उनकी पहल पर गुरुग्राम मेदांत मेडिसिटी के विशेषज्ञ डॉक्टरों ने शनिवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जगन्नाथ महतो के स्वास्थ्य की जानकारी ली। डॉक्टरों ने उनकी हालात देखने के बाद कहा कि उन्हें मेदांत के बजाय वैसे अस्पताल में शिफ्ट किए जाएं जहां लंग्स ट्रांसप्लांट की सुविधा हो। इसके लिए अब हैदराबाद और अपोलो चेन्नई से बात की जाएगी। दशहरा की छुट्टी में स्कूली बच्चों को नहीं मिलेगा डिजिटल कंटेंट। झारखंड के सरकारी स्कूलों के बच्चों को सोमवार से डिजिटल कंटेंट नहीं मिल सकेंगे। बच्चों को अब 26 अक्टूबर से डिजिटल कंटेंट मिलेगा। बता दें कि इसके लिए झारखंड शैक्षणिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद के निदेशक डॉक्टर शैलेश कुमार चौरसिया ने सभी जिला को निर्देश दे दिया है। शनिवार को कलश स्थापना की छुट्टी की वजह से कंटेंट नहीं उपलब्ध कराई गई। राज्य भर में कलश स्थापना के साथ शारदीय नवरात्र शुरू। शारदीय नवरात्र शनिवार से शुरू हो गई। दुर्गोत्सव को लेकर रांची समेत राज्य भर में भक्ति और उत्साह का माहौल देखा जा रहा है। बता दें कि कलश स्थापना के साथ ही शक्ति स्वरूपा मां दुर्गे की पूजा आराधना शुरू हो गई है। शारदीय नवरात्र के पहले दिन शनिवार को कलश स्थापना के साथ ही देवी दुर्गा के प्रथम स्वरूप मां शैलपुत्री की पूजा अर्चना की गई। रांची एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा ने कोरोना को मात देकर काम पर लौट आए हैं। शनिवार को एसएसपी अपने कार्यालय आकर आम जनता से मिले और उनकी समस्या को खत्म करने का आश्वासन दिया। साथ ही लंबे समय से ऑफिस में पड़े काम का निपटारा किए। बता दें कि कोरोना संक्रमित पाए जाने के बाद सुरेंद्र कुमार झा अपने ही घर में होम आइसोलेशन में थे। लगभग 25 दिन होम आइसोलेशन में रहते हुए एसएसपी ने कई बड़े मामले की मॉनिटरिंग की है। झारखंड में 542 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो रांची से 242, बोकारो 44, चतरा 2, देवघर 16, धनबाद 26, दुमका 3, पूर्वी सिंहभूम छियासठ, गढ़वा 7, गोड्डा 10, गुमला 18, हजारीबाग 9, जामताड़ा 1, खूंटी 20, कोडरमा 9, लातेहार 8, लोहरदगा 4, पाकुड़ 8, पलामू 2, रामगढ़ 25, सरायकेला व सिमडेगा से 6 6, पश्चिमी सिंहभूम से 10 मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या पंचानवे हज़ार नौ सौ सड़सठ है, जबकि अठासी हज़ार पाँच सौ उनसठ लोग स्वस्थ हुए और आठ सौ बत्तीस की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या चौहत्तर लाख बानवे हज़ार सात सौ सत्ताईस है, जबकि पैंसठ लाख चौरानवे हज़ार तीन सौ निन्यानवे लोग स्वस्थ हुए और एक लाख चौदह हज़ार चौंसठ की मृत्यु हो गई। भारत में इकसठ हज़ार आठ सौ तिरानवे नए केस मिले हैं, जबकि बहत्तर हज़ार पाँच सौ तिरासी लोग स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में शनिवार को आठ मरीज की मौत हो गई, जो जमशेदपुर से चार, बोकारो, धनबाद, गिरिडीह व गोड्डा से एक एक की मौत हुई है। शनिवार को 501 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। बता दें कि राज्य में अब मात्र पैंसठ सौ छिहत्तर एक्टिव केस हैं। एक्टिव केस रांची तेईस सौ तीस, जमशेदपुर तेरह सौ छप्पन, बोकारो तीन सौ पैंतालीस, चतरा नवासी, देवघर नब्बे, दुमका एक सौ चौदह, गढ़वा उनहत्तर, गिरिडीह अंठावन, गोड्डा सत्तर, गुमला एक सौ इक्यासी, हजारीबाग एक सौ सत्तर, जामताड़ा उनसठ, खूंटी दो सौ चार, कोडरमा एक सौ पचासी, लातेहार एक सौ इक्कीस, लोहरदगा छत्तीस, पाकुड़ छप्पन, पलामू पैंसठ, रामगढ़ एक सौ पचपन, साहेबगंज तैंतालीस, सरायकेला दो सौ बासठ, सिमडेगा एक सौ चौवालीस, पश्चिमी सिंहभूम से एक सौ तेईस मरीज एक्टिव हैं। दुर्गा पूजा में होम आइसोलेशन में रहने वालों पर पैनी नजर रखेगा प्रशासन। दुर्गा पूजा में होम आइसोलेशन में रहने वाले लोग घर से बाहर नहीं निकले, इसको लेकर जिला प्रशासन ने खास तैयारी की है। होम आइसोलेशन में रहने वाले लोगों की तीन स्तरीय मॉनिटरिंग की जा रही है। संबंधित इंसिडेंट कमांडर से हर दिन दो बार रिपोर्ट ली जा रही है। इसके अलावा कंट्रोल रूम से भी फोन कर मरीजों से बात कर उसका हालचाल लिया जा रहा है। जेल से छूटे अपराधियों से लगवाए थाना हाजिरी एसपी। रांची पुलिस हत्या, लूट, छिनतई, चोरी आदि मामले में जमानत पर जेल से बाहर निकले अपराधियों की गतिविधियों पर नजर रखेगी। ऐसे अपराधियों से थाने में हाजिरी भी लगवाई जाएगी। बता दें कि दुर्गा पूजा के मौके पर आपराधिक घटनाओं पर अंकुश लगाने को लेकर रांची पुलिस ऐसी व्यवस्था करने जा रही है। 24 और 25 अक्टूबर को आलमगीर आलम चलाएँगे सघन प्रचार अभियान। कांग्रेस विधायक दल के नेता सह ग्रामीण विकास विभाग के मंत्री आलमगीर आलम बेरमो विधानसभा उपचुनाव में गठबंधन के कांग्रेस उम्मीदवार कुमार जयमंगल के पक्ष में 24 और 25 अक्टूबर को सघन प्रचार अभियान चलाएँगे। बता दें कि प्रदेश कांग्रेस के प्रवक्ता लाल किशोरनाथ शाहदेव ने शनिवार को बताया कि आलमगीर कुमार जयमंगल के पक्ष में बेरमो विधानसभा के अंतर्गत विभिन्न क्षेत्रों में अनेकों जनसभाओं को संबोधित भी करेंगे। केंद्र सरकार मनरेगा मजदूरी दर में बढ़ोतरी पर विचार करे रामेश्वर उरांव। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष रामेश्वर उरांव ने कहा कि केंद्र सरकार को झारखंड के मनरेगा मजदूरी के लिए मजदूरी दर में बढ़ोतरी पर विचार करना चाहिए। उरांव ने शनिवार को कहा कि कोरोना संक्रमण काल में अभी कंस्ट्रक्शन कार्य में तेजी नहीं आई है। झारखंड जैसे आदिवासी बहुल राज्यों में मनरेगा योजनाओं से बड़ी संख्या में लोगों को रोजगार मिल रहा है। संक्रमित मरीज मिलने पर भी बंद नहीं होगा एचईसी में उत्पाद। एचईसी में कोरोना के प्रोटोकॉल में बदलाव किया गया है। अब किसी प्लांट के शॉप में किसी कर्मचारी के संक्रमित होने पर शॉप को अब दो दिनों के लिए बंद नहीं कराया जाएगा। बता दें कि कर्मचारी के संक्रमित मिलने के बाद शॉप को पूरी तरह सैनिटाइज करने के बाद उत्पादन शुरू किया जाएगा। इस संबंध में प्रबंधन ने आदेश जारी कर दिया है। रघुवर सरकार का बकाया मेरी सरकार से वसूल रहा केंद्र, हेमंत सोरेन। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने शुक्रवार को प्रोजेक्ट भवन में मीडिया से बात करते हुए बताया कि डीवीसी का छप्पन सौ करोड़ रुपए बकाया भाजपा सरकार की देन है। उन्होंने सवाल किया कि पिछली रघुवर दास की सरकार से कार्यकाल में केंद्र सरकार ने यह राशि क्यों नहीं काटी।
सेल कर्मचारियों को सोलह हजार पाँच सौ रुपये बोनस। बोकारो स्टील प्लांट सहित सेल के विभिन्न प्लांटों में कार्यरत कामगारों को इस वर्ष सोलह हजार पाँच सौ रुपये बोनस मिलेगा। बोनस की राशि 21 अक्टूबर तक सभी कामगारों के खाते में डाल दी जाएगी। सेल के चेयरमैन अनिल चौधरी ने यह घोषणा national joint committee for steel की शुक्रवार देर शाम आयोजित वर्चुअल बैठक में की है। झारखंड में जल्द शुरू होगी 112 सेवा। अब किसी भी इमरजेंसी सेवा के लिए राज्य में डायल 112 सेवा जल्द शुरू करने की तैयारी है। इसे देखते हुए पुलिस मुख्यालय ने सभी जिला के एसएसपी, एसपी को पत्राचार कर यह निर्देशित किया है कि इस सेवा के लिए सभी जिला के चौसठ सिपाही जमादारों का चयन किया गया है। वे शीघ्र योगदान दे। इन्हें रांची स्थित सेंट्रल हेल्प डेस्क में योगदान देना है। रघुवर दास शिक्षा मंत्री के परिजनों से की मुलाकात। भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष और झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने रांची स्थित शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के आवास जाकर उनके परिजनों से मुलाकात की। मेडिका में इलाजरत शिक्षा मंत्री का हालचाल जाना। इसके अलावा भाजपा प्रदेश अध्यक्ष व सांसद दीपक प्रकाश ने भी शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के रांची स्थित आवास पर जाकर उनके परिजनों से मुलाकात की है। मुख्यमंत्री व कृषि मंत्री ने बाबा मंदिर में की पूजा। मुख्यमंत्री Hemant Soren के साथ कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता मंत्री बादल पत्रलेख शनिवार बाबा मंदिर देवघर पहुंचे। उन्होंने लगातार कोरोना महामारी से जूझ रहे शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के स्वस्थ होने को लेकर बाबा के सामने संकल्प किया। कृषि बादल ने बाबा से विनती की है कि जल्द से जल्द शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो जी के स्वास्थ्य में सुधार हो। उन्होंने कहा कि शिक्षा मंत्री के स्वस्थ होने के बाद उनके साथ बाबा मंदिर दोबारा पहुंचूंगा। खूंटी जिला में मासिक ई लोक अदालत लगा। खूंटी व्यवहार न्यायालय परिसर में शनिवार को वर्चुअल मासिक ई लोक अदालत का आयोजन किया गया। प्रधान जिला एवं सत्र न्यायाधीश ललित प्रकाश चौबे की अध्यक्षता में आयोजित इस ई लोक अदालत में कुल अड़सठ लंबित मामलों का निष्पादन किया गया। साथ ही बारह लाख चौंतीस हजार पच्चीस रुपये राशि का सेटलमेंट भी किया गया। दुमका में आदिवासी छात्र संगठन ने मुख्यमंत्री का पुतला फूका। संताल परगना महाविद्यालय दुमका के समीप आदिवासी छात्र संगठन दुमका ने सीएम Hemant Soren का पुतला दहन शनिवार को किया। पुतला दहन रामगढ़ में पांचवी कक्षा की बारह वर्षीय नाबालिग छात्र के ट्यूशन से लौटते वक्त अपराधियों ने दर्दनाक सामूहिक दुष्कर्म कर हत्या के विरोध में की है। छात्र संगठन सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए मुख्यमंत्री Hemant Soren एवं स्थानीय पुलिस प्रशासन की कड़ी निंदा करते हुए पुतला दहन किया। देवघर में रबी फसल के बीज वितरण के लिए नोडल पैक्स बनाए गए। रबी फसल के मौसम को देखते हुए सहकारिता विभाग ने रबी फसल बीज वितरण के लिए देवघर जिला में दो नोडल पैक्स बनाए हैं। इन नोडल पैक्स को प्रखंड के सभी पैक्स को टैग कर दिया गया है एवं देवघर जिला के जिला सहकारिता पदाधिकारी और जिला कृषि पदाधिकारी द्वारा सभी अध्यक्षों को सख्त निर्देश दिया गया है कि सरकार के गाइडलाइन के अनुसार ही बीज का वितरण करेंगे एवं वैसे किसान को ही बीज मुहैया कराएंगे जो खेती करते हैं। धन्यवाद। हमें आप कमेंट कर बताइए कि झारखंड डीजीपी द्वारा दिया गया बयान जो कि मोबाइल डाटा महंगा होने पर राज्य में बलात्कार की घटना कम हो सकती है, कितना सही साबित होगा। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप एवं फेसबुक पर अवश्य शेयर करें। Thank you.